तो दूसरी में बात करने वाले हैं प्लेसमेंट टेक्नोलॉजीज की और एक चीज़ की। मैंने आपको यहाँ पर वार्निंग दी थी कि अभी आपको यहाँ पर फ्रेश बुकिंग नहीं करनी है। फ्रेश बुकिंग क्यों नहीं करनी? क्योंकि उसे यहाँ पर एक एम पैटर्न का स्टॉक ब्रेकआउट देने के लिए पूरी तरह से रेडी है। ये ठीक है, ये हो गया आपका एम पैटर्न और अगर इसका डाउन साइड में एक ब्रेकडाउन देता है स्टॉक तो नीचे में आपको सबसे पहले जो लेवल देखने को मिलेगा वो होगा 1050 का। 1050 के नीचे का स्टॉक निकलता है तो एक शून्य शून्य शून्य, एक शून्य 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 के नीचे निकलता है तो 920 से 900 तक के लेवल्स आपको ऑन थे। टाउन से देखने को मिलेंगे हम तो सर यहाँ पर कब तक के लिए बाइंग नहीं करेंगे। जब तक के लिए ये स्टॉक वापस से आपको ये जो पैटर्न यहाँ पर बन रहा है, उसका फेलियर नहीं होता। ठीक है मतलब यहाँ से एक बाउंस बैक अगर इस तरह से देता है, स्टॉक यहाँ पर एम की जगह पर डब्ल्यू बनाना स्टार्ट करता है तो हम यहाँ पर मान सकते कि कहीं पर यहाँ पर अगर हम 1120, 1150 के आसपास एंट्री ले सकते हैं तब तक के लिए यह एक बहुत ही फेयरफुल वाला जोन है तो उस जोन के अंदर हम यहाँ पर बिल्कुल भी एंट्री नहीं लेंगे वरना हम यहाँ पर फंस भी सकते हैं। ठीक है तो इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप सेफ़ ट्रेडर हो तो कुछ लेवल्स को फॉलो करो। ठीक है, एक लेवल आपके आपने फिक्स करके रख दिया कि वे 1200 का लेवल है। 1200 का लेवल निकलता है तो मैं खरीदूँगा वरना नहीं खरीदूँगा। ठीक है, और हैप्पी स्माइल के अलावा भी बहुत सारी कंपनीज़ है जो अभी बड़ी बड़ी रैली इसके ऊपर लगी हुई है। ठीक है, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब, अगर आप हमारे प्रीमियम स्टूडेंट है तो डेली हम ऐसे कॉल्स लेते हैं। कैश कॉल ठीक है, मैं ऑप्शंस की बात नहीं करता, मैं इंट्राडे की बात कर रहा हूँ। कुछ अगर मैं आपको एग्जाम्पल दे दूँ तो आज आप देख सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है, फिर अगर आप चाहो तो देख सकते हो अपोलो ट्यूब्स, ये भी हमने कॉल किया था। सारे के सारे कॉल्स यहाँ पर फ्लाई कर रहे हैं। ठीक है, हमने कुछ यहाँ पर बीटीएस भी दी दिए हुए हैं। जैक और एक स्टॉक है जो हमने ऐसा बीटीएस यहाँ पर दिया हुआ है। तो जो स्टॉक्स में अभी मोमेंट हमें जो स्टॉक्स में अभी यहाँ पर एक्शन बन रहा है वहाँ पर पैसा लगा हूँ। ठीक है, जहाँ पर एपीएस में एक्शन कब बनेगा? अगर ये स्टॉक 1200 के ऊपर निकल गए तो डेफिनेटली एक्शन बनने वाले, तब पूरा का पूरा मार्केट यहाँ पर भी पैसा कम करेगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप इस मान को लोग भूल गए। अभी ये स्टॉक का मतलब ही नहीं होगा, कोई आएगा नहीं आएगा, लेकिन लेवल जब टूटेंगे तब आएगा। जो बड़े प्लेयर्स रहते हैं ना, उनके पास बड़े बड़े स्कैनर्स रहते हैं। ठीक है, लॉन्ग बिल्डअप, शॉर्ट बिल्डर, ऐसे बड़े बड़े सेंटर्स रहते हैं। कौन सा स्टॉक आज यहाँ पर बोली जंगल फिर दिखा रहा है, कौन सा स्टॉक क्या कर रहे हैं, वो सबके स्कैनर्स रहते हैं। तो जैसे ही उनके स्कैनर में है पीएस माइंड आएगा, आपको डेफिनेटली बड़ी बाइंग आती हुई देखने को मिलेंगी, लेकिन कुछ ऐसा बनना तो चाहिए। तो यहाँ पर कुछ मिले ठीक है, तो 1200 का लेवल बहुत ही कुशल है। अगर 1200 का लेवल ब्रेक होता है ऑक्साइड को ही जाके आपको तेजी देखने को मिलेंगी। अभी तो हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि आज का हमारा इंटरनेट का सेटअप किया था, तो इंट्राडे का सेटअप दोस्तों काफ़ी इजी था। हमारे लिए सबसे पहला लेवल कौन सा था? यहाँ पर हमें चाहिए था 1100 का ब्रेकडाउन। क्या हुआ? यहाँ पर ब्रेकडाउन या ब्रेकडाउन तब्दील हो गया फेक अकाउंट में। ठीक है, यहाँ पर क्या उसने किया, हमारा खा लिया, ठीक है, लेकिन फिर भी हमने क्या किया, सेकंड बार ट्रेन मिला, सेकंड बार इंटर हुआ। सारे के सारे टारगेट्स 1190 फर्स्ट टारगेट हिट, उसके नीचे भी 190 का टारगेट है और उसके नीचे भी थोड़ा सा स्टॉक गया है, तो ऑलमोस्ट 10 पॉइंट हमें यहाँ पर मिले। आज के दिन में कुछ ज़्यादा बड़ा है, यहाँ पर हमारा टारगेट अचीव नहीं हुआ है, सिर्फ 10 पॉइंट से मिले, ज़्यादा नहीं मिला हमें, लेकिन फिर भी अगर हम देखने जाए तो ये भी ट्रेड अच्छा ही है, कुछ खराब नहीं है। और ओवरऑल अगर हम देखने जाएं तो क्या एक करोड़ एक लाख इकतालीस हज़ार तीन सौ चौदह पॉइंट जैसा कुछ हम यहाँ पर मिला है और डाउन साइड में यहाँ पर एक हज़ार पिचासी तक स्टॉक ट्रैक हुआ है, तो ऑलमोस्ट बीस पॉइंट मान के चल सकते हो। तो बीस पॉइंट इंट्राडे में और वो भी छः सात कैंडल के अंदर, ये कुछ बुरी बात नहीं है। तो इसलिए अभी हमें यह देखना है कि मंडे के दिन किस तरह से यहाँ पर प्राइस एक्शन बैठता है। तो दूसरी ओर हम यही करते, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर लेना।